एस्ट्रा माइक्रो आशी जी कैसा लग रहा है ये भी निश्टले सोरो से आज अच्छा एक्युमिलेशन दिखा रहा है स्टॉक 3% उपर है क्या करना चीए रजिट जी डिफेनेटली होल्ड करने की सला दूंगा में यहां पर क्योंकि एक एक स्ट्रिम शॉट्टम चाट देखते हैं तो हायर टॉप बाटम बनाने की कोशिश में यह स्टॉक दिखाई दे रहा है और अगर सारे बॉटम में कनेक करके एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता नई अगर खरीदारी करनी है तो फिलाल 127-128 के लेवल पर ना करें मैं मानता हूं कि 134 के उपर नई खरीदारी करने की सला होगी और उस केस में स्टॉप लॉस होना चाहिए 131 का और लग्स रहेगा 146-147 का आपके रडार पर कौन से दो स्टॉक्स हैं सर पहला जो स्टॉ इंडिकेटर्स मुझे यह बता रहे है कि यहां पर एक और उच्छा आने की संभावना है इसले मैं यह स्टॉक रेकमेंट करना चाहूंगा जिसके लिए मैं स्टॉप लॉस रेकमेंट करूंगा 362 का और लग्स जो चार्ट के उपर दिखा देया है 383 का दूसरा स्टॉक ज और जो लग्ष है वो है 70 नूपीज की डेफेंस फ्टॉक्स पर भी खरतारी है डिफेंस और भारते डिफेंस दूनों स्टॉक्स पर आजके सत्र वी कुबिलेशन है पर जो चार्ट धिक्ट होने की संभावना ज्यादा है और जो जो फिलहाल इस टॉप में चलहा है इस था उपर का जो नेवल है रजट जी वो है 69 का और नीचे का तरब जो है वो है करीबन 61, 61, 50 का तो जब तक इस पर्टिकुलर ट्रेडिंग रेंज में ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है तो मैं मानता हूँ कि इसमें ट्रेडिंग नहीं करना चाहिए फोड़ा कॉसेस भी रखना चाहिए अगर बाइंग करना है तो 69 के उपर करनी चाहिए ऐसी चार्ट को देखे मेरी सलाव में चलिए आप कुछ बैक टू बैक मैं आपसे स्टॉक्स पूछना हूँ एक तो सिम को देखके बता हैं यहां पर इंट्रडे परस्पेक्टिव की बात करें तो यहां पर अच्छा-कासा प्रॉफिट बनता हुआ नजर आने की संभावना है अगर हम इस चार्ट को देखते हैं तो करीबन असी रुपे तक यह स्टॉक उपर जाने की संभावना है तो जिनके पास यह स्टॉक है वो होल्ड करें और 72 रुपिस का लक्ष यहां पर स्टॉप्रोस यहां पर बना करें तो